हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 11th स्टैंडर्ड के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर नंबर 6 की हमने शुरुआत की थी दोस्तों। हमारा चैप्टर नंबर 6 काफी दिनों से चल रहा था, जिसका नाम है बायोमोलिक्यूल्स। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 6 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले दोस्तों, जो टॉपिक है हमारा वो है न्यूक्लिक एसिड। तो अब ये जो न्यूक्लिक एसिड है वो एग्जैक्टली क्या होता है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, कौन से इसके टाइप्स होते हैं उसके बारे में भी आपके सामने ये चर्चा करने वाले हैं। ओके, तो nucleic acids are nothing but a type of biopolymers और लार्ज बायोमोलिक्यूल्स, जो कि हमारे लाइफ के लिए काफी ज्यादा क्या होते हैं, एसेंशियल होते हैं, बहुत ही ज्यादा जरूरी होते हैं, जो कि एक तरीके से बायोपॉलीमर्स होते हैं, मतलब बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स इसके अंदर अटैच होते हैं। और ये जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं वो जनरली हमारे लाइफ में अगर बात करें लिविंग ऑर्गेनिज्म के केस में, ये दो प्रकार के, दो टाइप के हो सकते हैं। पहला होता है डीएनए, दूसरा होता है आरएनए। डीएनए आपको बहुत पहले से नाम पता ही होगा, आपने सुना भी होगा डीएनए के बारे में। तो DNA is nothing but deoxyribose nucleic acid and RNA is ribose nucleic acid. और यही जो न्यूक्लिक एसिड होता है इसके अंदर पिरिमिडिन एंड प्यूरिन्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये क्या होता है ये हम लोग आगे चर्चा करेंगे। तो nucleic acid contains two pyrimidine, दो पिरिमिडिन बेसिस इसके अंदर होते हैं जिसका नाम है साइटोसिन एंड थायामिन, एंड दूसरा दो प्यूरिन प्रेजेंट होते हैं जिसका नाम है एडिनाइन एंड ग्वानिन। तो ये जो, अ, पिरिमिडिन एंड प्यूरिन बेसेस जो है, जिसको इन शॉर्ट हम लोग नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं, ये इस न्यूक्लिक एसिड में प्रेजेंट होते हैं, जिसके वजह से ये जो न्यूक्लिक एसिड है दोस्तों इसका फॉर्मेशन हो पाता है। अब वो कैसे होता है, क्या होता है, हम लोग इसको आगे डिस्कस करेंगे। तो जो डीएनए होता है दोस्तों, जनरली अगर बात करें तो DNA is compose of sugar molecule, यानी कि किससे बना होता है DNA, sugar molecule, phosphoric acid and nitrogenous bases. ये तीन चीज को जब मिला दिया जाए दोस्तों, शुगर मॉलिक्यूल को फॉस्फोरिक एसिड, तो शुगर मॉलिक्यूल पेंटोज शुगर हो सकता है, फॉस्फोरिक एसिड एक फॉस्फेट ग्रुप हो सकता है, और ये नाइट्रोजनस बेसिस। और ये जो नाइट्रोजनस बेसिस अगेन दो तरीके से हो सकते हैं, पिरिमिडिन एंड प्यूरिन, जो कि मैंने आपको अभी इसके पहले वाले स्लाइड में दिखाया हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो इसी से हमारा डीएनए बनता है। और जो प्रिंसिपल होते हैं, यानी कि जो ये जो नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं, ये जनरली दो टाइप के होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया पिरिमिडिन का बेस या फिर प्यूरिन का बेस। तो पिरिमिडिन बेस जो होते हैं ये सिंगल मॉलिक्यूल्स होते हैं, यानी कि एक सिंगल रिंग से बने होते हैं, सिंगल चेन से बने होते हैं नाइट्रोजन बेस के, जिसका एग्जांपल अगर मैं बात करूं तो साइटोसिन, थायामिन एंड यूरासिल, ये क्या होते हैं, पिरिमिडिन बेस होते हैं। तो अभी अभी मैंने साइटोसिन एंड थायामिन तो बताया आपको, ठीक है, वैसे यूरासिल भी होता है, ये भी प्रेजेंट होता है। साथ ही में प्यूरिन जो होता है वो एक डबल रिंग नाइट्रोजनस बेस होता है, यानी कि दो चेन से बना होता है, दो रिंग लेयर प्रेजेंट रहते हैं। एग्जांपल एडेनाइन एंड ग्वानिन जो है प्यूरिन का एग्जांपल है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चर्चा करते हैं हम लोग कि डीएनए का स्ट्रक्चर किस प्रकार होता है। तो डीएनए की स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो DNA is very long chain made up of alternate sugar and phosphate group. तो जिस प्रकार मैंने बोला कि डीएनए जनरली किससे बनता है, फॉस्फेट ग्रुप से बनता है, शुगर से बनता है, नाइट्रोजनस बेसिस से बनता है, तो सेम इसमें भी यहाँ पे वही मेंशन किया हुआ है कि हमारा डीएनए क्या है, एक बहुत ही लंबा लॉन्ग चेन है जो कि आपके अलग अलग टाइप के alternate sugars and phosphate groups इसमें अटैच होते हैं और जिसकी वजह से डीएनए का फॉर्मेशन हो पाता है। एंड ये जो शुगर होते हैं एक तरीके से पेंटोज शुगर होते हैं और वो हमेशा डीऑक्सीराइबोज के फॉर्म में होते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, यानी कि इन शॉर्ट डीएनए। क्लियर है। अब ये जो यूनिट इसके अंदर प्रेजेंट होता है जिसमें शुगर प्रेजेंट है, फॉस्फेट प्रेजेंट है, बेस, यानी कि जब ये तीनों चीज मिलाते हैं, ठीक है ना, अगर मैं बात करूं एक यूनिट को कंसिडर करूं जिसमें एक हमारा शुगर प्रेजेंट है, एक फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है और तीसरा जो हमारा नाइट्रोजनस बेस है, ये तीनों मिला के एक यूनिट को अगर कंसिडर किया जाए तो किया जाए तो वो जो यूनिट होता है दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड। यानी कि जो नाइट्रोजनस बेसिस है एंड शुगर जो होगा न्यूक्लियोटाइड का वो क्या बनाएगा, एक तरीके से न्यूक्लियोसाइड बनाएगा। तो इन शॉर्ट कहने का मतलब क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे आपको ये चीज ध्यान में रखने वाली बात है कि जब भी शुगर, फॉस्फेट और बेस ये तीनों को एक साथ एक ही यूनिट में कंसीडर किया जाए तो उसको हम बोलेंगे न्यूक्लियोटाइड। एंड अगर हम बात करें कोई भी नाइट्रोजनस बेस को और शुगर को एक साथ में रख दिया जाए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, न्यूक्लियोसाइड। तो आपको डिफरेंस समझना पड़ेगा न्यूक्लियोटाइड के बीच में और न्यूक्लियोसाइड के बीच में। न्यूक्लियोटाइड में शुगर, फॉस्फेट और बेस तीनों होते हैं, न्यूक्लियोसाइड में नाइट्रोजनस बेस और शुगर होता है खाली, सिर्फ इतना आपको याद रखना पड़ेगा। और ये जो न्यूक्लियोसाइड होता है दोस्तों, इसमें जो नाइट्रोजनस बेस जो होता है वो पहले कार्बन जो होता है शुगर का उसके ऊपर अटैच होता है, यानी कि it's get attach to the first carbon of sugar, जिसको हम लोग सी वन मॉलिक्यूल या फिर सी वन बोल सकते हो, पहला कार्बन हम लोग बोल सकते हैं। और आगे अगर बात करें कि जो फॉस्फेट ग्रुप होता है वो हमारे कार्बन सी फाइव एटम से अटैच होता है, यानी कि पहले कार्बन से हमारा क्या था, यहाँ पे नाइट्रोजनस बेस अटैच थे, वैसे ही यहाँ पे जो फॉस्फेट ग्रुप होगा वो कार्बन के पांचवें एटम यानी कि सी फाइव एटम से अटैच होगा शुगर मॉलिक्यूल के, एंड जिसमें न्यूक्लियोटाइड जो है मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होगा। एंड एक सिंगल स्ट्रैंड डीएनए का जो होता है दोस्तों, उसमें अगर बात करें थाउजेंड्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं, तो आप सोच सकते हो डीएनए तो डबल स्ट्रैंडेड होते हैं, दो लेयर से बने हैं ना, ये आप देख सकते हो, एक लेयर एक लेयर, यानी कि जो डीएनए का स्ट्रक्चर अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ तो ये डबल लेयर होता है। डीएनए जो है जनरली क्या होता है, डबल लेयर होता है, लेकिन उसके एक ही लेयर में अगर बात किया जाए सिंगल स्ट्रैंड में तो उसमें लगभग थाउजेंड्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं। तो आप सोच सकते हो कि डबल लेयर में कितने ज्यादा प्रेजेंट होते होंगे, और ये दोनों एक दूसरे के ऊपर अटैच होते हैं, यानी कि वन अबव द अनदर, ये दोनों एक दूसरे से अटैच होते हैं, सेवरल थाउजेंड्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स। और सिंगल पॉलीन्यूक्लियोटाइड की अगर बात करें, जो स्ट्रैंड जो होता है डीएनए का वो स्ट्रेट नहीं होता है, वो क्या होता है, हेलिकल इन शेप होता है। जिस प्रकार ये डायग्राम में भी आप देख पा रहे होंगे किस प्रकार ये हेलिक्स जैसा, हेलिक्स एंगल कैसा होता है, वैसे ही इस प्रकार से वो अटैच होता है। तो डीएनए का जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, हेलिकल इन शेप होता है, स्ट्रेट बिल्कुल नहीं होता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको क्लियर हो गया होगा। आगे हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों जो कि डीएनए मॉलिक्यूल्स जो होता है it consist of such two helical polynucleotide chain, यानी कि जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे कि जो आपका डीएनए था वो कैसा था, यहाँ पे दो लेयर इसके पास अटैच थे, यानी कि एक तरीके से आप बोल सकते हो कि जो हमारा डीएनए है उसके पास टू हेलिकल पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, यानी कि एक इस तरफ से है और एक इस तरफ से, तो दो दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड के चेन्स आपस में एक हेलिकल एंगल फॉर्म कर रहे हैं, यानी कि एक हेलिक्स शेप फॉर्मेशन कर रहे हैं। एंड दो कॉम्प्लीमेंट्री पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन जो है डीएनए के वो एक साथ एक दूसरे से अटैच होते हैं, और किसके वजह से अटैच होते हैं, वीक हाइड्रोजन बॉन्ड्स, यानी कि जो उसके बीच का बॉन्डिंग है, ठीक है ना। अगर मैं आपको ड्रॉ करके बताऊं यहाँ पे जो इसके बीच का बॉन्डिंग जो है यहाँ पे आप मैं बताने की कोशिश करूंगा, इस प्रकार मैं दिखा रहा हूँ, डायग्राम में भी दिखाता हूँ कि जो बीच में इसको बॉन्डिंग आपको दिख रहा होगा, तो ये जो बॉन्ड आपस में कर पा रहे हैं ना, ये क्या होता है, वीक हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े हुए होते हैं। और एडेनाइन जो होता है, ठीक है ना, एडेनाइन जो होता है हमेशा पेयर करता है थायमिन के साथ, यानी कि ए और टी, याद रखने का शॉर्टकट बताता हूं आपको, ए हमेशा टी के साथ फॉर्मेशन करता है और जी जो होता है वो सी के साथ, यानी कि गुआनिन जो होता है वो सी के साथ, साइटोसिन के साथ फॉर्मेशन हमेशा पेयर के फॉर्म में रहता है, जोड़ी बना के रहता है। तो ए टी याद रखना आपको, जी सी याद रखना, एडिनाइन, थायामिन, गुआनिन, साइटोसिन, तो ये हमेशा पेयर्स में जोड़ी में रहते हैं। और जो पिरामिडिन होता है वो हमेशा एक प्यूरिन के साथ होता है। जैसे मैंने बोला कि एडिनाइन हमेशा थायामिन के साथ फॉर्मेशन करता है, तो यहाँ पे एक पिरिमिडिन है, दूसरा प्यूरिन है। वैसे जीसी यहाँ पे भी एक पिरिमिडिन एंड प्यूरिन है, तो हमेशा एक पिरिमिडिन और एक प्यूरिन हमेशा पेयर के साथ में जोड़ी के फॉर्म में हमेशा रहते हैं और आपको याद रखना है। क्लियर है। अब बात कर लेंगे हम लोग राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी कि आरएनए की। ये तो हो गया हमारे डीएनए के बाद, अब आरएनए की बात कर लेंगे। तो जैसे कि हमारा डीएनए था तो राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी कि आरएनए जो होता है it also consist of polynucleotide chain. जिस प्रकार डीएनए में पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स प्रेजेंट है हेलिकल स्टैंडर्ड में, उसी प्रकार यहाँ पे आरएनए में भी पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन प्रेजेंट है। लेकिन डिफरेंस यही है कि वहां पे डबल स्ट्रैंड था, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर था, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सिंगल स्ट्रैंड प्रेजेंट है। यानी कि आरएनए के पास डबल हेलिकल स्ट्रक्चर नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ सिंगल स्ट्रैंड प्रेजेंट होता है। और जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं ना आरएनए के पास, उसके पास क्या होता है, राइबो शुगर होता है। जो डीएनए था, डीएनए में हमने देखा था डीऑक्सीराइबो शुगर था प्रेजेंट, इसी के लिए उसका नाम डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड पड़ा। यहां पे जो शुगर प्रेजेंट है वो एक राइबो शुगर है, दैट्स वाई इसका जो नाम है वो आरएनए है, यानी कि राइबोस न्यूक्लिक एसिड है, ठीक है। ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गया रहेगा। एंड आरएनए में क्या होता है, यूरासिल जो है वो थायमिन की जगह पे आता है, ठीक है। तो जैसे हमने देखा कि एडा, एडेनाइन जो था वो थायमिन के साथ पेयर बना रहा था एंड गुआनिन जो है साइटोसिन के साथ बना रहा था डीएनए के अंदर। लेकिन यहाँ पे आरएनए में क्या होता है कि एडिनाइन जो है वो थायमिन के साथ जो जोड़ी बना रहा है, पेयर जो बना रहा है, यहाँ पे थायमिन की जगह पे यूरासिल जो है वो जगह ले लेता है, यानी कि ए के साथ यू जो है फॉर्मेशन कर लेता है। तो एडिनाइन के साथ यूरासिल आ जाएगा, गुआनिन के साथ साइटोसाइन तो पहले से ही था। यानी कि in case of RNA uracil substitutes thymine, यानी कि रिप्लेस कर दिया उसका पोजीशन को थायमिन के जगह पे क्या आ गया, यूरासिल आ गया आरएनए के अंदर। And most of the RNA की अगर मैं बात करूं तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड जो चेन होता है या तो वो एडिनाइन से स्टार्ट होते हैं या तो वो गुआनिन से स्टार्ट होते हैं, ये दोनों में से किसी एक से वो स्टार्ट होते हैं। और आरएनए जो होता है जनरली अगर बात करें सेल्यूलर आरएनए की अगर बात करें तो ये तीन टाइप के हो सकते हैं। आरएनए जो है there are three main types of RNA which are present here, जो कि होता है पहला मैसेंजर आरएनए जिसको एमआरएनए के नाम से भी जाना जाता है, सेकंड है राइबोसोमल आरएनए जिसको आरआरएनए के नाम से भी जाना जाता है, एंड तीसरा जो है वो ट्रांसफर आरएनए है जिसको टीआरएनए के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है।
तो अब धीरे धीरे चर्चा कर लेते हैं कि ये M R N A, R R N A and T R N A exactly क्या होते हैं, ये कैसे परफॉर्म करते हैं, ये आपको मैं बता देता हूँ। तो M R N A that is messenger R N A, तो ये क्या करता है, इसका नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि एम आर एन ए जो है वो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन यानी कि जो मैसेज होता है वो पहुंचाने का काम करता है अमाइनो एसिड्स को अरेंज करवाने में। And total cellular R N A जो प्रेजेंट है इसमें से सिर्फ तीन परसेंट जो आर एन ए होता है वो एम आर एन ए होता है, मतलब हंड्रेड परसेंट में से सिर्फ तीन परसेंट एम आर एन ए है टोटल आर एन ए में से। और साइज की अगर बात करें एम आर एन ए का, जो कि रिलेट करता है उसके साइज ऑफ मैसेज कंटेंट, यानी कि जितना अमाउंट ऑफ मैसेज वो लेके जाता है, जितना अमाउंट ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन वो लेके जाता है, उतना ही उसका साइज होता है। और एमआरएनए के सिंथेसिस की बात करें तो वो कहाँ शुरू होता है, पांच डैश यानी कि फाइव डैश एंड जो होता है डीएनए का, डीएनए स्ट्रैंड्स का, वहां पे शुरू होता है और थ्री डैश पे खत्म होता है। तो ये आपको याद रखना है, क्लियर है। तो एमआरएनए फाइव डैश पे स्टार्ट होता है, एंड होता है थ्री डैश एंड पे, ये आपको याद रखना है। अगला बात करेंगे यहाँ पे आरआरएनए की। तो आरआरएनए जो होता है लगभग इसका नाम अगर बात करें it is known as the ribosomal RNA, यानी कि एक तरीके से बोल सकते हो कि राइबोसिंथेसिस का काम, यानी कि जो आपका राइबोसोम होता है वो क्या बनाता है, प्रोटीन बनाने का काम करता है। यानी कि जो मैसेंजर आरएनए एम आरएनए जो था वो आपका जेनेटिक इंफॉर्मेशन को लेके जा रहा था, यानी कि कितना अमाउंट ऑफ प्रोटीन की जरूरत है फॉर द सेल रिपेयरमेंट, तो उसको जो मैसेज पहुंचाता है वो आरआरएनए के पास आता है और आरआरएनए जिसके पास राइबोसोम प्रेजेंट है वो प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है। और यही जो आरआरएनए दोस्तों लगभग फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो है राइबोसोम का पार्ट कैरी करता है and total cellular RNA में eighty to ninety percent portion जो है वो इस ही आरएनए का यानी कि आरआरएनए का प्रेजेंट होता है। तो अभी इसके पहले जो देखा मैसेंजर आरएनए एमआरएनए वो सिर्फ तीन परसेंट प्रेजेंट था, ठीक है, और ये 80 टू 90 परसेंट आप सोच सकते हो कितना ज्यादा present RNA R RNA present होता है टोटल आरएनए में, ठीक है। और ये कहां बनता है, it is synthesize in nucleus, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर ही राइबोसोम प्रेजेंट होता है, उसी के अंदर इसका फॉर्मेशन होता है। And last but not the least यहाँ पे जो थर्ड टाइप ऑफ आरएनए है जिसका नाम है टीआरएनए, तो टीआरएनए को जाना जाता है ट्रांसफर आरएनए के नाम से। क्यों दोस्तों? क्योंकि ये ट्रांसफर करता है आपके मैसेज को यहां से वहां, यानी कि मैसेंजर आरएनए तो मैसेज पहुंचा रहा था, लेकिन वो जो मैसेज पहुंचाने के बाद जो कोड्स आते हैं उसको डिकोड करना, यानी कि एंटीकोडॉन्स जो होते हैं उसको यहां पे तैयार करता है। और एंटीकोडॉन्स क्या करता है, उसमें ट्रिपलेट कोडॉन प्रेजेंट होते हैं, वो उसको डिकोड करते हैं मैसेज को, एंड वो जो भी चीज रहेगा जेनेटिक इंफॉर्मेशन उसको ट्रांसफर करने में हेल्प करते हैं। तो ये जो टीआरएनए मॉलिक्यूल्स होता है ये काफी ज्यादा छोटे होते हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ seventy to eighty percent nucleotides present होते हैं, seventy to eighty nucleotides present होते हैं, माफ कीजिएगा। एंड एंटीकोडॉन में अगर बात करें तो T R, T R N A के लूप में अगर बात करें तो तीन अनपेयर्ड न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि एंटीकोडॉन के नाम से जाना जाता है, जिसमें कोडॉन भी प्रेजेंट होता है एमआरएनए में, जो डिकोड करने के लिए हेल्प करता है। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये टीआरएनए का भी फंक्शन क्या है, बेसिक चीज जो आपको मैंने समझाने की कोशिश की है आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज का लेक्चर दोस्तों यहीं पे समाप्त होता है। Thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूं कि आज जो भी टॉपिक हमने कवर किया है न्यूक्लिक एसिड यहाँ पे टोटली कंप्लीट होता है। क्या होता है न्यूक्लिक एसिड, कौन से इसके टाइप्स होते हैं, हर चीज हमने क्लियर करा दिया। आगे आने वाले लेक्चर्स में और भी ऐसे ही बेहतरीन टॉपिक्स आपको मिलते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों।
एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.